इत्तिहाद न्यूज को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमार चानल को लाइक कीजिए और बेल आइकाउन पर क्लिक कीजिएगा असलम आलेकुम रहमतुल्ला वारकातु इत्याहनुज में आप सबी का खैर मगदा में कुछ वाकिये कुछ हादसे ऐसे होते हैं जिससे माशरे की बुराई माशरे में बढ़ती जैनियत गरत कामों का सिर्फ अंदाजाई ही लगाया जा सकता है आज खास तोर से दो मामिलों का सिक्र करना जरूरी समझूगा क्योंके जिस माशरे को इतनी मजबूत इतनी पहतरी इन तालीम और तर्वियत की नसीहत दी गई ती जिसका सिर्फ मौजदा दौर में हाल देखने से पता चलता है कि आखर किस बुराई में ये माशरा मुब्तला है वैसे तो हुरियानियत बेहयाई इंतहा पर पहुंच चुकिये इसके लिए आखर काम जिम्मेदार है इस पर बारहा तबसरे और मजाफरे होते है पर बजाए कम होने के बढ़ते ही जारी है दो मामिले में एक है कोगनोली हंचनाल के नाले में एक शक्स की लाश जिसके कतलफ को इसी की बीवी यानि शरी के आयात ने अपने अशिक के साथ मिलकर अंजाम दिया था तो दूसरी वारदा अमदबाद की है जिसमें एक खातून जिसका निकाह तो 2018 में एक लड़के से पर जाने से पहले जो वीडियो इसने बनाया और अपने दर्दवर दास्तान को मुस्कुराते हुए बयान किया फिर अपने वालिद के साथ फोन पर आखरे गुफ्तगू भी फरमाई दिल देहना देने वाला रहा इन तो बाकियां ने इस हबते की आख़वार में सुर्किय बटोर ली है अफसोस इस बात पर होता है कि जस्माशरा को बहतरीन उम्मत कहा गया जो बुराई से रोकती और अच्छे की दावत देती है आखर किन किन बुराईयों को इन्हों ने छोड़ा है सबसे पहला बलगाम से खरीब हंचनान नाले में एक पती जिसकी उमर पचास स एक एक लोहे के डिब्बे में इस शक्सकी लाश मिनी त्यक्कि के बात पता चला कि लाश मोहमद जमादार की है हासल इतला से यह मालूू हुआ कि मोहमद जमादार ने एक शख्स का दी Niger का मालूह था इनցदार लिहादा सचीन मग्दूम आली और तहसीन ने मिलकर महम्मद जमादार का गला गोट कर कतल क्यार नोहे की पेटी में लाश को डान कर नाले में फैक दिया अब तहसीन पुलीस इराज़त में है तो सचीन मग्दूम फरा रहा है लिहादा सचीन के साथ दिगर दो अफरा जिन्होंने कतल की साजीश को अंजान दिया था सौरा बहुत सूरज को भी पुलीस ने गिरखतार कर लिया दूसरी वारदा जिसका जिक्र आजकर पूरे मुलक में किया जा रहा है और वो वीडियो वाइरल हो चुका है पूरे मुलक में जिस मैं खुदकुशी से पहले अपनी कहानी बयान कर रही है ऐसा की शादी 2018 में कहानी बयान करती भी आयशा जिसके शोहर का नाम आरिफ है 2018 में शादी आरिफ के साथ हुई थी लेकिन शादी के कुछ ही दिन बाद वो आईशा के घर वालों से देहच की मांग चरत है तंगा कर इन्होंने आखिर आरिफ के खिला एक केस बना दिया प्लिस केस किया लेकिन आईशा की बात उसे लगता है अपने शोहर आरिफ से प्यार करती थी और केस वापिस लेने के लिए भी कहरें, इन सब के बीच आयशा ने आखिर खुदकुशी को चुना, वो इन सब से बेजार हो चुकी था और एक वीडियो बना कर आमदाबाद की साबर नती नती में गूत कर अपने जान दे दी, जब आयशा का वीडियो सोचल मेडिया पर वा हमारा रद्यामल हमेशा वक्ति होता है, कुछ आख से होते हैं तो वक्ति गुस्त आता है, इस पर तबाद खयाल भी होता है, मिटिंगे इच्लास मनकत किया जाते हैं, लेकिन फिर उसे छोड़कर वही रफदार में जिंदगी गुजारने के आदि हो जाते हैं ये दोनों वाकिये से कई मर्द भी है, जो मचलूम है, जुम के शिकार है, तो कई ऐसे औरते ख़वातीन हैं, जिन पर जुम जाती की जारी है, और जुम के शिकार है, एक तरव शोहर का क्टल करने वाली, बद अखला का वुरत है, तो दूसरी तरव देहे जैसे लानक में मु ज़राती है हर दो चार घर के बाद आपको इस नवसक्त में मुनविस हुआ घर नजर आ रहा है औरतों में आजाद ख्याली का खुर्यानियत बेहायाई बड़ी तेसी से बढ़ रहे है तो दूसरी तरफ गलत रस्म रिवाज दहस का नाम नालिय बगर आपस में तैफ हुआ है किसी के जर्य कुछ मागने के तरीके बदल गए यहां तक कि शादी में ना सिर्क पैसे रुपिया बलकि अंडर्वियर और बन्यान तक तुलन के खर से लिया जाता आखिर इतनी बेगरती इस कौन में आई तो कहां से आई समझ में नहीं आता आखिर खुदा इस कौन पर पर अदाम के कुछ महलों में डीजे लदा कर नाचने का रिवास चल रहा है। जमातों की जानिश से सक्तिया वरतने की कोशिश की जा रही है पर यह कोशिश का की कमजोर नजर आती है। यह भी देखा जाता है कि अगर आमीर पैसे वाला बड़ा अदमी कोई जमात पैसे व परके की चिकाज़ ऐसा लगता है कि माशरे की इसला से ज्यादा मिया बीवी के जगड़ों में ही वक्त गुजरता रहता है अपने आपको दीनदार समझने वाले भी दीन की दावत दूसरों को देते हैं पर अपने घर की खबर नहीं रहादा इस पर इस पूर फितन दौर म हर हर मुतास्र होता जा रहा है मौले के जिमेदारों के है घर भी इस नहुसत से महफूद है लिहाधा दुनिया की फिक्र करने जब पहले घर की फिकर जरूरी है insights को ये शुवाह हो जिसमें कौन के जिमेदारों से लेकर आकरी की पर तक बुराई में मट्तला मुलफ नहों कारोबार तिजारत जवीन जायदात शादी ब्याद तिजारत नौकरी जहां भी जायेगा किसी खोटा लेको अंजाम ही देगा लिहाजा हमसे कोई भी तालुकात रखना नहीं चाहता जुरूर यह के बड़े जलासों में बड़े मैफिलों का आथमाम करने से हर फर्द अपने घर के फिक्र करें माशरा अपने आप ठीक हो जाएगा हमारा मसला यह है कि हम अपने घर अडोस पडोस रिष्टेदारों से भाई ये बहनों बज़र्गों से अच्छे तालुकात नहीं रखते पर दुनिया की फिक्र होट लेते हैं अपने रिष्टेदारों में घर जो घरीबी लाचारी से बेहाल है इसकी मदद तो नहीं करेंगे पर हर साल उम्रा जाने से नहीं चुकते लियाजा जरूरी है कि हमें अपने आमालों का आधसाब लेना चाहिए वैसे भी पूरी दुनिया में तुमारे खिलाब साजिशन के जाल बुले जा रहे हैं पर हमें पुरे कामों से फुर्चत नहीं वक्त बहुत गम है इन दो वाकियात का जिक्री से यह करना पड़ा कि हर हर मतासिर होने से पहले हमें कुछ वक्त रुक कर लमें फिकर कर रहा हूँ है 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 हाथ जस्तिण हे जलैए पाइंट तानीस उम्र से ज्रादा लोगों को चौरोणा वाक सीन दी गए बिलगाम में भी काफी जोगों प्राश लीड चेंड सालिया अक्सर्टिंशा क्यों कौरोना के कि क् कर आतामिका लाए है हिए मोड़ाम tap कि जाने प्रStart गोश्ट और शराब नहीं पी सकते हैं इसे अफवाएं फैलाई जारी है लिहाजा इन अफवाओं पर कोई तवज्जों ना देया इसे बोजारिश की गई वही दूसरी और किसान आतजाज में टीका करन की कोई जरूप नहीं ऐसा कहा गया किसान आतजाज में उम्र सिदा किस है इन्हें भी कोरोना वैक्सिन दी जाएगे कुछ लोगों ने आज भी एतराज करते हुए कहा कि वैक्सिनेशन क्या इतनी जरूरी है जिस पर मरकजी हुकूमत जबरदस्ति कर रहे है लिहाजा समाजवादी पार्टी का अशुतर शिन्ना ने कहा कि उनके पार्टी सरकारी मश्नरी में विश्वास नहीं करती है निका उनको भरोसा नहीं है जिस तरह का ठीका करत चलूआ जा रहे हैं उन्हें यह भी कहा कि एक साजिश है जिसमें पड़ूर्ख और लेगे तमाम इलजामों को रद करते हुए उन्हें यह भी कहा कि वैक्सिन सौ फिसत मेहफूज है किसे में एक्सिन के लिए हलका बुहार सरदर्द ऐलर्जिय आम बात है जिस पर तवज्जो देने की जोरोत नहीं है कॉर्परेशन दफ्तर के सामने लगाया वक्रनर परचम को हटाने के लिए फिर यमियस की जानिव से एतिजाज करने का एलान किया गया लиходा आठ मार्च को महामोर्चा निकाला जायेगा इसा मराठी अवाम की जानिव से लिएँ मीटिंग में फैसला लिया गया यह वियस का ए दिपकदरवी की सदारत में इस मीटिंग को मुनकट किया गया था इस महामर्चा के एलान के बाद इंतजामिया क्या करवाई करती है इससे सवाल व्यावर्व की जाने बसे किया जा है कि बेलाम शेर और अतराब के तक्रिवन 16 स्वी जायत मंदिरों का इंतिजाब अब हुकुमत के जहरे इत्माम होगा लियाजा इस हुकुमत के फैसले पर मंदिर के ट्रश्टियों ने और मेमरान ने एतराज जताते हुए कहा के हम इसके ख़राब एतजाज करेंगे हिंदु त मंदिरों को भी अपने कब्से में लेना चाहती है इसका मतलब मौजुदा हुकुमत महज़ा एलान हिंदुों के हक में करती है पर हिंदु के हक में आमल नहीं करती लिहादा इस फैसले को फावरी तोर पर वापिस लिया जाए और भी 25 मंदिरों पर हुकुमत का इंतरजाम ह होगा इस जिसके फैर इस जल्द पेश की जाएगे इसा भी कहा गया है इंटरनेशनल यूमन राइट प्रोटेक्शन पीरियो ओमन सेल यानि शौब खालतीं की जानिव से नंदन मकदाम में जाकर हाई में मुतासिर बच्चों से मुलाखत परमाई और इनके साथ कुछ वक् पन्नाडे और शादाब पन्नाडी के साथ दिगर जिम्दारान भी शरीक रहें बेलगाम उक्केरी के केमपेगुड़ी टेकडी से मिट्टी का धेर गिरने से मिट्टी के मलबे में दबकर दो लोगों की माथ हो गई दोनों हुक्केरी के हैं जिनका नाम गुरोर अलवपा है सुबर जब मिट्टी का मलबा इनके ऊपर गिर गया है जिससे दोनों की जगह पर इंबाउत हुए हुक्केरी पुलिस्ताने में मामला दर्च है ख़बरों का सिलसला यूही चलता रहेगा देख तरे इत्यादू शुक्रिया अलावास